दोस्तों, आज का टॉपिक है कि जो ceramic filter या फिर उसे हम कहते हैं gravity Filter, दो मेटेलिक और एवीसी बॉडी में आता है, तो हमें कौन सा लेना चाहिए, उसके क्या क्या फीचर्स हैं और आजकल लेटेस्ट जो कॉपर के साथ आ रहा है क्या उसको परचेज़ करना चाहिए। तो अगर दोस्तों आप रिपेयरर हो, डीलर हो, तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और जो भी आपका एड्रेस है वो सेंड करें, तो ताकि जो भी हमारे पास इंक्वायरी आती है हम फॉरवर्ड कर सकें। Thank you.
दोस्तों, HIMGUARD ELECTRONICS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं gravity Filter की, जिसमें steel water filter और प्लास्टिक बॉडी में ABS स्पेशल बॉडी जो होती है उसमें gravity Filter की बात करेंगे और दोनों के बारी बारी फीचर्स, एडवांटेज और डिसएडवांटेज शेयर करेंगे आपसे, तो देखते जाइएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे ABS बॉडी में जो हमारे सामने है। इसमें हमारा एक ceramic filter और एक हमारा carbon filter मिनरल कार्टेज लगा होता है और इसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो होती है नीचे 12 लीटर और ऊपर 8 लीटर। मतलब जब ऊपर से हम पानी डालते हैं तो सबसे पहले जो सेडिमेंट है। तो दोस्तों अगर हम gravity Water filter की बात करें ABS बॉडी में, तो इसमें दो तरह के फ़िल्टर्स होते हैं। नंबर एक सेडिमेंट फ़िल्टर या ceramic filter इसे कहते हैं, और इसका फ़ायदा ये कि जितनी भी पानी में जिसको हमने प्योरीफाई करना है पीने के लिए, उसमें फ़िज़िकल इम्प्योरिटीज़ होती है जिसका साइज़ 5 माइक्रोन से ऊपर या इसके बराबर हो, उसको ये ट्रैप कर देता है और फ़िल्टर कर देता है, और जितने भी गारा, सैंड, सिल्ट, मड होती है वो यहाँ ट्रैप हो जाती है। और दोस्तों ख़ास बात यह है कि इसको 20 से 25 दिन के बाद हमें साफ़ कर देना चाहिए वार्म वाटर से, तो इससे हमारी water filter की जो, ताकि इसका फ्लो रेट जो है वो मेंटेन रहे। और सेकंड है कि इसके नीचे से पानी अंदरली साइड से फ़िल्टर होकर जो इसके पोर होते हैं उससे फ़िल्टर होता है और नीचे से ग्रेविटी के थ्रू, मतलब ग्रेविटी, ग्रेविटी इफेक्ट के थ्रू नीचे आ जाता है और हमारा सेकंड फ़िल्टर में यहाँ इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। तो यहाँ हमारे लगे हुए carbon filter और साथ में मिनरल काटे। तो पहले हम carbon filter की बात करते हैं। तो carbon filter दोस्तों इसमें ख़ास प्रॉपर्टी है, ख़ास तौर पे जो एक्टिवेटेड कार्बन होते हैं कि पानी में जिसको हमने प्योरीफाई करना है, जब इससे पास होता है तो जितने भी केमिकल्स हैं, पेस्टिसाइड्स हैं और डिटर्जेंट हैं, दवाइयाँ हैं जिसको हम खेतों में छिड़काव करते हैं, और नेचुरल जो पत्ते होते हैं उनकी वजह से जो पानी का कलर चेंज हो जाता है, पीलापन आ जाता है, जंगाल सा होने लगता है, जो इन सब चीज़ों को दूर करता है और पानी को क्लीन करता है और प्योर करता है। और इसके नीचे वाले पोर्शन में हमारे मिनरल कार्टेज होते हैं, जिसमें सेडिमेंट फ़िल्टर के अलावा जो पानी को चाहिए मिनरल चाहिए होता है, तो वो पानी को मिनरल मैग्नीशियम, कैल्शियम, पोटाशियम मुहैया करवाते हैं और पानी को मिनरलाइज करते हैं। तो ये खासियत थी हमारी सेडिमेंट Filter की और साथ में carbon filter की। अब हम इसकी अगर टूटी की बात करें, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट पार्ट है और जब भी ये लीकेज हो जाए या टूट जाए तो इसका स्पेयर पार्ट मार्केट में अवेलेबल होना चाहिए। तो इसका जो अवेलेबल है स्पेयर पार्ट मार्केट में आराम से मिल जाता है और इसको इंस्टॉल करना भी बहुत इजी होता है और इसका पार्ट्स भी हम खोल कर दोबारा इसको ठीक कर सकते हैं और बदल भी सकते हैं। तो ये बात तो होगी हमारी Filter की जो ABS बॉडी में है, प्लास्टिक बॉडी में है। अब अगर हम बात करें अवेलेबिलिटी की तो मार्केट में दोनों ही अवेलेबल हैं। और स्पेयर पार्ट की अगर बात करें तो इसका जो स्पेयर पार्ट है थोड़ा टाइम लग जाता है, कई बार मार्केट में नहीं अवेलेबल होता है, लेकिन जो हमारा सेडिमेंट Filter STEEL का है उसमें आराम से अवेलेबल हो जाता है। तो अब हम बात करेंगे STEEL के water filter की। तो दोस्तों STEEL के water filter अलग अलग कैपेसिटीज़ के आते हैं, 20 लीटर, 25 लीटर, 30 लीटर और 35 लीटर। ये दोनों की अगर बात करूं water filter की, चाहे ABS का हो या STEEL का, ये वहाँ यूज़ होते हैं जहाँ पानी की TDS 300 से नीचे हो और उसमें heavy metals like mercury, arsenic और जितनी भी अदर हैवी मेटल्स जहरीली होती हैं वो ना हो, उनकी रिस्क ना हो। जहाँ केमिकल्स बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ हो वहाँ ये इतने सक्सेसफुल नहीं है, वहाँ हमें RO ही लगाना चाहिए। तो बात करते हैं STEEL के water filter की। तो इसमें हमारे जो है एक ceramic filter लगा हुआ था और एक carbon filter with mineral cartridge लगा हुआ था, लेकिन इसको खोलकर अब हम देखते हैं तो इसमें हमारे दो ceramic filter लगे हुए हैं एक ही जगह, जो अलग अलग शेप के हो सकते हैं और अलग अलग वज़न के हो सकते हैं। जैसे कि मैं आपको ये बता देता हूँ, इसका वज़न तकरीबन 300 ग्राम के करीब है और दूसरे का हमारा 350 ग्राम के करीब है। तो दोस्तों इसके अंदर कहीं दो Filter लगे होते हैं, कहीं तीन और कहीं छः तक भी इसकी पॉसिबिलिटी होती है, ऑप्शंस होती हैं। और दोस्तों जहाँ तक कंपैरिजन की बात करूँ ABS बॉडी की और इसकी, तो दोस्तों सबसे बड़ा बेनिफिट है STEEL का कि ये दोस्तों STEEL का water filter पानी के साथ कोई रिएक्शन नहीं करता है और ना इसको जंगाल लगता है और इसकी फिनिशिंग अनब्रेकेबल, क्योंकि ये अगर डिग भी जाए, टूट भी जाए बच्चों की वजह से, तो ये Filter तो टूट सकते हैं लेकिन STEEL का कंटेनर नहीं टूट सकते हैं। वैसे तो आजकल जो ABS की बॉडी है वो भी अनब्रेकेबल होती है, नहीं टूटती है, लेकिन पहले जो Filter ऐसे आते थे वो गिरने से टूट जाते थे, उनकी ये बॉडी टूट जाती है, लेकिन आजकल ये अनब्रेकेबल है। अगर हम Filter की बात करें तो इसमें भी सेम स्टोरेज है कि अगर ऊपर से पानी डालेंगे तो ग्रेविटी के थ्रू इनके पोर से होकर पानी अंदर नीचे चला जाता है सेकंड कंटेनर में, और यहाँ से हम टेप के साथ पानी निकाल लेते हैं। और दोस्तों दोनों का जो फ्लो रेट है ऑलमोस्ट सेम है, जो कैपेसिटी इसकी है दस लीटर प्लस दस लीटर, अगर ऊपर दस लीटर हम डालेंगे पानी रात को तो सुबह तक ये Filter आउट हो जाएगा और कस्टमर को इजी रहेगा। लेकिन फिर मैं एक बात बता दूं दोस्तों, ये लो टीडीएस water filter हैं। और अगर हम बात करें कि चूज़ कैसे करें तो दोस्तों दोनों में हमने कंपैरिजन कर दिया, इसमें ceramic filter दो लगे हुए हैं और इसमें एक लगा हुआ, लेकिन जो एक्स्ट्रा बेनिफिट है वो है कार्बन का। अगर केमिकल्स पानी में हैं तो उसको रिमूव करने के लिए इस Filter में ऑप्शन है, लेकिन STEEL के water filter वहाँ सेफ़ है जहाँ केमिकल कम हो या ना हो या रिस्क ना हो केमिकल्स का, पेस्टिसाइड का, वहाँ हम STEEL का water filter ही यूज़ कर सकते हैं। जहाँ मेन प्रॉब्लम मिट्टी की हो, सैंड की हो, सिल्ट की हो, तो वहाँ हम यूज़ कर सकते हैं। और अगर आने वाले वक्त में ये भी हो सकता है कि जो STEEL का water filter है उसमें भी ये carbon filter मिनरल कार्टेज लगाया जा सकता है, या फिर इसके अंदर ही नीचे रखा जा सकता है, ताकि जो पानी में केमिकल्स हैं वो कार्बन के साथ रिएक्शन कर कर पानी में वो न्यूट्रलाइज हो जाएं, केमिकल न्यूट्रलाइज हो जाएं। तो दोस्तों हर चीज़ का सलूशन होता है, लेकिन कुछ जगह ये water filter without carbon filter ही अभी अवेलेबल है, आने वाले वक्त में मिल सकते हैं जहां कार्बन की ऑप्शन भी हो, ग्रेनुअल्स जो इसके अंदर यूज़ करते हैं, क्योंकि मेन काम उसका पानी को न्यूट्रलाइज़ करना है, केमिकल फ्री करना है। तो दोस्तों अगर दोनों के रेट की बात करें तो इसका रेट जो है पंद्रह सौ रुपये से शुरू हो जाता है और इसका रेट जो है ग्यारह सौ रुपये से शुरू होकर दो हज़ार तक जाता है और अवेलेबिलिटी दोनों की मार्केट में है। तो नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। Thank you.